मेरा नाम नर्शी ग्रेवाल है मैं अर्याना का रहने वाला हूं रोतक का और जब ये बिजनिस को देखा था तो मैं फोज में नोगरी करता था आजे होल्डार क्लर्क की आर्मी मेडिकल कोर में और बिजनिस को देखने के बाद मुझे लगा मुझे लगा कि इसको करना चाहिए और मैंने दो बाते सोची अगर मैं इसको करता हूं तो क्या हो सकता है और नहीं करता हूं तो क्या हो सकता है तो मैंने एक बंदे से चला ली में बोला यार बिजनिस तो बढ़िया लग रहा है ये इसको करना चाहिए और नहीं करना चाहिए मेरे को हान नाम जबाब चाहिए यस और नो में और जिसके भी मतलब मुँव में जबान है सारे लोग यस या नो बोलेंगे अगर किसी पाई बेन के मुँव में तकलीब है तो गर्दन इलाएगा ठीक है इला सकते हैं यस और नो तो दोस्तो मैंने सोचा अगर मुझे अच्छा बच्चो का असली पापा कोन होता है जो जो बोले उनको दिला दे यस और नो तो मैं बोला अच्छा बच्चो का आशली पापा बन सकता हूं वीवी का असली मर्ण सकता हूं मापापका अच्छा बेटा बन सकता हूं और गाड़ी बंगला अवाई जा सारी चीजों का इंज्वाय कर सकता हूं तो दोस्तो आठ पाथ हदार का रिस्क इन सब चीजों के सामने चोटा है या बड़ा है चोटा है लेना चाहिए था कि नहीं मुझे लेना चाहिए था चलो आप लोगों ने बोल दिया कि चटजा पांडे हम आपके पीछे हैं तो मैंने रिस्क ले लिया और मैंने इसमें काम करना शुरू किया जब काम करना शुरू किया तो सुरुवात में ने सोचा था कि जिसको भी बताऊंगा और जुरूर समझ जाएगा क्योंकि मैं समझ गया तो मेरे जैसे समझदार और भी है इस दुनिया में यह सुर नो लेकिन जैसे ही पांच लोगों को बताया पांचों के पांचों ने मना दिया मेरी हवा निकल गी और मैंने अप्लाइन से बात की इसर पांच लोगों को बताया था सब ने मना कर दिया मुझे नहीं लगता कि मैं डाइमेंड बंड परूँगा तो पांच लोगों ने सर ने हमारे जो मेरे अप्लाइन थे उन्हों ने जोईन कराया मैं जरूर उनको दिल से कि उन्होंने मुझे प्लान दिखा दिया अगर प्लान नहीं दिखाया होता तो सायदम आज स्टेज भे नहीं होता और वो कोई और कोई नहीं है वनन अल्ली एस सिस्टम के और ट्रिपलेस के और पावराउस मिस्टर ओम प्रकाजी में चाओंगा उनके लिए आज प्लान दिखाया मैंने बोला सिर फांच वलप क्या हुआ पांचों ने मना कर दिया सर बला आप यह बताओ इस दुनिया में अ कितने अथ मिह मैं नहीं है मैंने एकल्गी सो बीस मोड़ होंगे लगब तो बोले एकल्स म्मलेंिक करोड में से पांच गटाओ कितने प्रोडक्त तियार न हो जाते हैं जो मिल्ट सही है तो चिंता नहीं करना बगल और पलान बता वे दो ऊबह를 को दूंक है तो नहीं है थेका नहीं हो अंग रख रैक थेखते रोखम उस पाइस फर हींगख करनाisión 53 तो एक ही बात कर लें दिल में, कि आये तो बेस्ट, नहीं तो नेक्स, आये तो बेस्ट, नहीं तो नेक्स, आये तो बेस्ट, नहीं तो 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 तो बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? बनना चाहिए कि नहीं बनना चाहिए? Yes or no? कितने लोगों लगता है बनना चाहिए एक बार हाथ कड़े कर रोकर देखाए? Thank you. और दोस्तों उसी टाइम पर मैंने बोला सर से, सर ने बोला ग्रेवाल जी बात समझने की है थोड़ी सी, अगर आप बात समझ लेते हो, तो कोई माई का लाल, कोई इस दुनिया का हवा पानी आपको डाइमेंड बनने से नहीं रोक सकता, मैं बोला वही बता पहले, कौन सी बता दे, जिससे हम डाइमेंड बन से के, यस और नो, तो उन्होंने एक बात बोली, आप ध्यान से सुनना, पला आपने दो चार को पांच को दिखा दिया, और बात खतम समझते हो आप, ये कोई 100 मीटरी की रेस थोड़ी है, कि आप उदर से उदर दोड़े, जीत के तो ठीक है, नहीं तो हार गे, ये तो भईया मेरेटन रेस है, कैसी रेस है, आप दोड़ते रहो, फिर पाणी पीलो, फिर दोड़लो, फिर पाणी पीलो, फिर दोड़लो, कोई मना करता है, दोड़ता है, सही है, कोई मना नहीं करता, दूसरी बात, कम समय में ज्यादा लोगों को प्लान दिखाना है मैंने बला वो कैसे तुन्होंने एक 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 जम्पल दिया आप लोगोंने गोली सुना होगा गोली कंचा कंची या कंचा या जो भी एक गोली सुना और बोला एक गड़ा होता है उसको क्या बोलते है क्या बोलते है अच्छा कोई बोलता है गुचू कोई बोलता गड़ा जो भी है तो बोला ग्रेवाल जी अगर आपके आथ में गोली है कंचा है और एक गड़ा है उसमें आपको डालना है एक तो आप डालोके दूर खड़े होके मैं बोला सर कोई गैरेंटी नहीं है कोशिस करेंगे डलेगा तो ठीक नहीं दिलेगा पुला अगर आपके पास दो गोली हैं तो आप फिर आप डाल दोगे नहीं बोला सर फिर भी भगवान का नाम लेना पड़ेगा दोनों मैं इसे डल भी सकता है नहीं भी डल सकता है लेकिन बोला ग्रेवाल जी अगर आपके हाथ में सो गोली हैं कितनी गोली हैं सो कंचे हैं सो कंची हैं और अगर आपने सो कंचे उस पिल में फैकोगे, तो दो-चार डल जाएंगे कि नी डल जाएंगे? मैंने बोला सर्ट सलाख बंद करके फैक हुगा, तो भी दो-चार तो डली जाएंगे. Yes or no! Yes or no! डल जाएंगे कि नी डल जाएंगे? Thank you. मैंने बोला सर्ट डल जाएंगे, आप लोग बताओ, डल जाएंगे कि नी? पर बोला डर्ना किसका? ग्रेवाल जी, बजार में कंचो की कमी है क्या? पकड़ पकड़ के डालते जाओ, ये प्लान जो है, आपका गड़ा ही है. उसमें लेला के डालते जाओ, सो पचास डालोगे तो पता लगएगा आपको, आपकी रिक्मेंडिसिन पूरी होगी और आपका काम शुरू हो गया. मैंने सोता है ये फार्मूला दबढ़िया है. अपना ना चाहिए कि नहीं अपना ना चाहिए? Yes or no? लेकिन लोग उसी टाइम पे दिमाग लगाना शुरू करते हैं. उसी टाइम पे आप लोग ने सुनी होगी, मैं आज फिर सुनाऊगा, तीन बच्चे थे चिडिया के, उसकी कानी सुनी होगी, लेकिन मैं आज जरूर सुनाऊगा. एक चिडिया के तीन बच्चे थे, और उनको उड़ना सिखाना था, तो उचे पेड़ पे पाड़ी के उपर एक पेड़ था, उस पे लेके गई, चिडिया और उनको बोला पाड़ी पेड़ पर से धक्का मारती थी, ताकि ये उड़ना सिख ले, तो पहले बाड़े को से नीचे की तरफ जाओगे, लेकिन आपका काम के वह लेगी है, बंख इलाते रहेना, क्या करते रहेना, गर्तन उपर रखना और पंख इलाते रहेना, तो बोला ठीक है ममी पहले बाले को दख्का मारा उसने थोड़ी देर पंक हिलाए लेकिन बड़ी स्पीड से नीचे जा रहा था ग्रेविटेशन फोर्स खीच रहा था नीचे की तरफ तो नीचे जा रहा नीचे जा रहा और बच्चा डरने लगा उसने सोचा यार मैं तो नीचे जा रहा हूं गिर जाओंगा गिरूंगा तो मर जाओंगा मुझे लग रहा ममी कुछ बताना बूलगी और मुझे कुछ और करना चाहिए तो उस टाइम पे पंक हिलाने के लावा औ एक ही काम कर सकता है पंख याने बंद कर सकता है और उसने बंद कर दिये और तपक गया तपक तीम वर बहुड़ या है तु दूसरे बच्चे को समझाया बोला देख पहले बढ़ा गया तुदे देख लिया बीच में रुगया पंख लाना से अभी तू रुकड़ा नहीं वे और पंग घलाया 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 एक स्टेज के बाद काफी नीचे चला गया और डिरने लगा घबराने लगा और फिर पंग हिलाता रहा नहींत कर तो ऐसे स्टेबल चलने लगा और उसी टाइम पे उसको ख्याल आया कि यार मैं तो उपर की तरफ उड़ी नहीं पा रहा हूँ लग रहा है मम्मी कुछ बताना बूलगी लग रहा है मम्मी कुछ बताना बूलगी मुझे कुछ और करना चाहिए और और करेगा तो क्या करेगा पंग हिलाना बंद और ओभी टपक ग्यार मर गया तीसरे बाड़े बच्चे को बोला कि बेटा दो भाईयों का देख चुका है तूँ हाल अभी तू पंग हिलाना बंद मत करना अगर तू पंग हिलाता रहेगा तो फक्का स्टेबल हो जाएगा और फिर उपर भी उट उसने ऐसे ही चला रग लगाई फंग हिला लाटे रहा वह भी निचे मचेना भी पंग हिला ते रहेगा लेकिन जब स्टेबलस ब्याद दयू स्टेशन आई तभी पंग हिलाक हिलाक हिला किला तरा य लातरा लातरा उपर की दरूद् назад घ्या इसका मतलब यह है कि मैंने जैसे जोएन किया या हमारे सरलोगों ने जैसे जोएन किया ऐसे ही हमने भी पंग हिलाए हमको भी डिर लगा हम भी नीचे की तरफ गिरे हम भी मतलब नीचे की तरफ ग्रेविटिशन भोर जब औरों बच्चों के लिए काम किया हो हमारे लिए भी क तो पक्का डाइमंड बन जाएगा और हम डाइमंड बन गे यही एक राज है तेंक्यों लेकिन दोस्तों हम लगे रहे आगे थोड़ा सा रजल डिकलना सुरू हुआ लेकिन जैसे ही रजल्ट आपके निकलते हैं या किसी के भी निकलते हैं तो उसका फिर ग्रेविटेशन फोर्च काम करता है मेरे साथ भी काम किया क्योंकि पहले जमाना और था अभी जमानाौर है और यह जमाना बदलता रहता है अब जैसे मुझे दोडीटी मिले एक दिन कि उसी दिन में बैंक में गया है भी दिवणाने के लिए मैंने आपार्न बळकर हो और पैसे दे दी उसने ठपा मार कर कर वोजी आदमी हो, खुद तो फस गे, दूसरों को क्यो फस आ रहे हो। मैंने सोचा रही है तो बड़ा उल्टा काम हो गया, गल्ती होगी। मुझे यह भी एकल नहीं थी, मुझे यह भी नहीं मालम था कि डिडी कैंसल हो सकता है। लेकिन मैं तुरंथ लुटा पिटा वख सा महसूस करके माथे पर पसीना आ गया और मुझे फीला पीला दिखाई देने लगा। और मैं नीचे की तरफ आया। और जब ऐसी सिच्वेशन किसी के साथ हो तो उसको उस समय पे कौन याद आता है। अपलाइन? Yes or no? Yes तो दोस्तों मैं आया और मैं नीचे आके अपने अपलाइन को फोन लगाया। मेरे अपलाइन उस टेम पे जबलपूर में थे, Mr. Umparakaji तो मैंने फोन लगाया तो उन्होंने फोन उठाया बला हां ग्रेवाल जी। मैंने बलाइन, Mr. Grewal बोल रहा हूं आगरा से। मैंने बलाइन, Mr. Grewal जी। मैंने बलाइन, Mr. Do DD Bank में बनाने के लिए आया वा था। मैंने बलाइन, very good, congratulations, बहुत बढ़िया। मैं बलाइन, आगे तो सुनू। बैंक बले भाई साब ने ऐसे से बोला है। अरे, Grewal जी, कुछ नहीं होता ऐसे बोलने से। ऐसे बोला था लोगोंने राइट बंदू को कि हवाईजाज नहीं बनेगा। आज लोगे का हवाईजाज उड़ता है कि यह सौर नो। ऐसे बोला था लोगोंने थोमस एडिसन को कि बिजली नहीं बनेगी। आज बिजली है कि यह सौर नो। और बोला ऐसे ही बोला था राजी सर को कि यह नेटवर्किंग नहीं चलेगी आजो इसमें कि यह सौर नो। और ऐसे ही बोला था जैन साब को और बोला लोग तैसे ही बोलते रहते हैं। बुला, ऐसे मुझे भी बोला था लेकिन मैं भी लेकिन मैं भी god categburg और गरेवाल जी लिखवा के ले लो अगर लोग आपको ऐसे बोलते रहेंगे और आप फिर भी ट्राइटे रहेंगे तो आप भी ऐक दिन डायमें बन जाओगे एक दन आप भी डाइमेंड बन जाओगा थैंक यो थैंक यो लेकिन दोस्तो बताते हैं कि ठोकर खाने से स्वरी काजू खाने से अल नहीं आती ठोकर खाने से अल गती है यसोफ्से है तो नहीं राइमयोद मेरे को जट़का लगा था और यह बात मेरे को बड़ी बड़ी दिखने लगी दिखने लगी तो समझ में नही क्यों नहीं आई क्योंकि मैरा बहुत ज़्यादा नोलेझ का बेकराउंड नहीं था एक तो करेला उपर से नीम चड़ा एक तो मैं फोजी उपर से जाट समझ माईगी बाद नहीं आई मैंने बोला सर सिंपल बासा में अगर आप समझा सकते हो तो आप समझा दो otherwise कोई बात नहीं है आपकी हमारी नमस्ते तो उन्होंने एक बात बोली क्या बात बोली आप जानना चाओगे उन्होंने एक बात बोली कि ग्रेवाल दी आप ये बताओ उस बैंक वाले भाई साब को एक नमबर का वाइट मेनी एक महिने में कितना तंखा मिलता होगा मैंने बोला सर दस गारा जार पे महिना 2003 की बात है और बोला जो हमारे आदर से हैं जिनको देख्या हम काम कर रहे हैं जो हमारे मेंटर हैं उनको कितना मिल रहा होगा एक नमबर का वाइट मेनी एक महिने में कितना मिल रहा होगा मैंने बोला सर दस गारा लाख रुपे महिना है एक आदमी को एक नंबर का वाइट मनी तस ग्यारा अजार पे मीने मिलता है और एक आदमी को एक नंबर का वाइट बनी 1013 लाख पे मीने मिलता है हौएं ज्यादा समझदार है हजार वाला या लाख वाला गवाला कि मैं भी आप लोगों की तरह नहां लालेचिमे आ गया मैंने बॉल्लाख व्ला ज्यादा समझ दार है कों समझ कुर समझ दार है कि भुपारर रे तो उसी टायम को उन्हें ब मालोगे तो लाग वले बन जाओगे जिंदिकी आपकी है पैसला आपका है क्या आप करना चाते हूं जोड कर लो थेंक्यो थेंक्यो लेकिन दोस्तो थेंक्स चु गोड और थेंक्स चु शिस्टम कि उस टाइम पे मेरे दिमाग में बात आई कि यार हजार वाले की मानुगा तो हजार वाला रहूंगा और लाख वाले की मानुगा तो लाख वाला हो जाओंगा अजार वाला तो मैं पहले ही हूं आठ नोजार पे की मेने की नोकरी तो पहले ही कर रहा था किसके मानने चाहिए लाख वाले की और मैंने लाख वाले की मानन जिन लोगों की अशिर्वाद से कंपने की बज़े से और हमारी टीम के एक एक टाइगर की वज़े से आज इंदर सिक्रेवाल इसे सिस्थम से एक महीने में आठ हजार रुपे महीना निक माता कम से कम आज की डेट में 13-14 रुपे मिने कमाता है तरह से चोड़ा लागर पर मेरे कुमा